नमस्कार, मैं डॉक्टर RachnaYaduvanshi आज प्रस्तुत करने जा रही हूँ आपके समक्ष अपनी ही लिखी एक कहानी। ये कहानी की भूमिका में मैं आपसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगी, इतना ज़रूर कहूँगी कि इस कहानी में सच के सिवा कुछ भी नहीं है। यानी एक लेखक के तौर पर मैंने अपनी कल्पनाशीलता, अपनी इमेजिनेशन का कोई सहारा नहीं लिया है। जो मैंने उस वक्त देखा, जो महसूस किया और जो आज तक महसूस करती हूँ, उसको मैंने शब्दों में ढाला है। सुनिए, कहानी का शीर्षक है, शर्त लगाओगे जीत नहीं पाओगे। पापा बताते थे कि जब वो पहली बार उसे देखने गए थे तो उन्हें वो बहुत कर्मठ लगा था। मैं आज भी जब कभी किसी जिम की मशीनों से तराशे गए बाइसेप्स और असाधारण प्लैंक होल्ड और कोर एक्सरसाइज करने के बाद एहतियात से निकाले गए सिक्स पैक एब्स बनाए किसी नौजवान को देखती हूँ तो मुझे बरबस वही याद आ जाता है। विद्याराम नाम था उसका। सांवले रंग और लगभग पाँच फीट चार इंच का विद्याराम ज़बरदस्त मजबूत कदकाठी का मालिक था। पेशे से मजदूर पर मिजाज से कर्मयोगी विद्याराम का वो वाक्य पापा को बड़ा भा गया था कि मुझे ले चलिए साहब, सबसे कब तगड़ा काम दे देना, क्योंकि जब तक पसीना ना आए शाम को दिहाड़ी लेना अच्छा नहीं लगता। दरअसल हमारे घर के निर्माण के दौरान रोज सुबह सात बजे हमारे शहर के चौराहे पर मजदूर इकट्ठे होते थे और वहीं से पापा एक रोज़ विद्याराम को चुनकर लाए थे और शाम को खाने के दौरान उन्होंने लगभग दस मिनट विद्याराम के विषय में बात की थी। बिना पसीना बहाए दिहाड़ी का आनंद न ले पाने वाला विद्याराम अब हमारे निर्माणाधीन घर के लगभग स्थायी राज मजदूर टोली का एक हिस्सा बन चुका था। अपने साथ के मजदूरों को देर तक बीड़ी पीता या सुस्ताते देख विद्याराम लंबा चौड़ा भाषण पुरुषार्थ पर दे देता था और पापा के लिए ये बड़ा अच्छा मौका होता था, क्योंकि इनके बिना कुछ कहे विद्याराम खुद अपने स्तर पर ही सब ठीक कर देता था। अपनी ताकत पर ज़बरदस्त भरोसा करने वाला विद्याराम थोड़ा मगरूर और दिखावा पसंद भी था। मुझे आज भी याद है कि साथी मजदूरों को अपने से ज़्यादा वजन, मतलब ईंटें या सीमेंट के तसले उठाकर दूसरी तीसरी मंजिल तक ले जाने की चुनौती अक्सर ही विद्याराम देता था और शर्त के रूप में दस रुपए या सौ ग्राम बर्फी जीतना उसके बाएं हाथ का खेल था। मुझे याद है वो शाम जब पापा ने उसकी लंबी अनुपस्थिति पर चिंता जताते हुए माँ से कहा था, कोई दिक्कत हो गई है लगता विद्याराम के साथ, वरना वो घर बैठने वालों में से नहीं है। सात महीने लगातार हमारे घर निर्माण में सहयोग करने वाला विद्याराम, यानी पापा का फेवरेट वर्कर, पिछले बीस दिन से मजदूर चौक नहीं आया था। उस समय मोबाइल फ़ोन न होने के कारण विद्याराम के न आने का कोई कारण भी पता नहीं चल पाया। और जैसा कि होता है कि किसी को भी लंबे वक्त तक याद नहीं रखा जाता। हाँ, अगर कुछ व्यक्तित्व विशेष बातें हों तो गाहे बगाहे चर्चा ज़रूर होती है, और वही बीच बीच में विद्याराम की होती थी।
वो दिन भी मेरे जहन में ताज़ा है कि जब मैं स्कूल से लौटने के बाद बनता घर देखने जाने के शौक के चलते प्लॉट पर ही मौजूद थी और विद्याराम आया था। कसी गठन और चमकती त्वचा का स्वामी विद्याराम कैसा मरियल और क्लांत हो गया था। चेहरे का वो तेज जिस पर सरसों का तेल चुपड़ कर विद्याराम वॉर्निश सा चमका के रखता था, सूखी पड़ी झाइयों में कहीं खो चुका था। काली पतली शॉल लपेटे विद्याराम माँ को उकड़ू बैठकर बता रहा था कि कितना बीमार हो गया था वो पिछले बीस दिनों में। मेरा बालमन अंदर से भावुक हो रहा था जब विद्याराम बार बार अपनी बाईं बाजू से अपने आँसू पोंछता था। माँ के वो शब्द कि तुम बहादुर हो विद्याराम, ठीक हो जाओगे, रो नहीं। मेरे जहन में खलबली मचा गए और मैं रोक नहीं पाई ये पूछने से कि क्या हुआ है विद्याराम भैया को। माँ ने उसे सहज करने के लिए कहा था कि कुछ नहीं, बस थोड़ा सा कमज़ोर हो गया है विद्याराम बीमारी से। तब तक विद्याराम अपनी काली शॉल से अपना बायां हाथ निकालकर दाहिने कंधे की शॉल हटाते हुए बोला था, बिटिया फालिज मार गई भैया को। उसका पैरालिसिस दाएँ कंधे से लेकर दाहिनी तरफ़ की कमर तक होता हुआ, तक हुआ था। दाहिने कंधे से लेकर दाहिनी कमर तक हुआ था। गनीमत यह थी कि दाहिना पैर में पूरा असर नहीं था, हल्का ही इम्पैक्ट आया था। लिहाजा चलने में पूरी तरह अशक्त नहीं हुआ था, विद्याराम लंगड़ा कर चलता था। औपचारिक सहानुभूति के शब्द उस समय कैसे दिए जाते हैं मुझे पता नहीं था। आप ठीक हो जाओगे भैया, बस इतना ही कह पाई थी मैं। या तो उसे वो चुनौती हारे हुए साथियों की नज़र लगी थी, या ईश्वर ने ही जैसे उसे चुनौती दी थी, पर विद्याराम हार मानने वालों में से नहीं था। अगली ही शाम डिनर पर पापा ने बताया कि विद्याराम ने काम करना शुरू कर दिया है। उन्होंने बताया कि कैसे उसने मज़बूत आवाज़ में उनसे कहा कि आप कोई भी काम दे दो साहब, मैं कर लूँगा, बस मना मत करना क्योंकि मैं घर नहीं बैठ सकता। पापा ये तो जानते थे कि विद्याराम अपनी लगभग आधी हो गई ताकत से भी जी जान लगाकर काम करेगा और उसका घर चल जाएगा, लेकिन उन्हें यह अंदाज़ा नहीं था कि विद्याराम एक एजेंडा लेकर आया था इस बार मजदूरी करने। काम शुरू करते वक्त विद्याराम को हल्के काम दिए गए, जैसे चिनाई करने वाले मिस्त्रियों का सामान पकड़ाना, पानी की छोटी बाल्टियाँ इधर से उधर रखना, या फिर साथी मजदूरों की सीढ़ी वगैरह पकड़कर खड़े होना। धीरे धीरे विद्याराम ईंटों का तसला या फिर सीमेंट की छोटी बोरियाँ अपने लेफ़्ट और एक्टिव हिस्से का प्रयोग करते हुए उठाने लगा और साथ में पैरालिटिक हिस्से को भी ज़बरदस्ती किसी न किसी तरीके से प्रयोग करने की कोशिश करने लगा। ऐसी कोशिशों में कई दफ़ा उसे चोटें भी लगी। जब भारी चीज़ें उसके हाथ से छूटकर पैर पर गिर गईं या खुद ही वो डिसबैलेंस होकर गिर गया, तब साथी मजदूरों की सरकास्टिक हँसी को कर्रा इग्नोर करते हुए विद्याराम अपनी चोट पर तेल वगैरह लगाकर फिर से काम में जुट जाता था। पापा शाम को इस बात का ज़रूर ज़िक्र करते थे कि कैसे विद्याराम की शारीरिक स्थिति पहले से बेहतर हो रही है और कैसे वो अपने देसी अंदाज में अपने आप को फिजियोथेरेपी देते हुए बीमारी से जंग लड़ रहा है।
वो शाम मैं फिर से प्लॉट पर थी और मैंने देखा कि विद्याराम बाएँ हाथ की मज़बूत पकड़ और दाएँ हाथ से सहारा देते हुए लगभग 20 किलो की बोरी अपने कंधे पर रखकर पहली मंजिल तक ले गया और लौटते वक्त खाली बाल्टी केवल अपने दाहिने हाथ से वापस लेकर आया था। मैं अचंभित थी उसकी ऊर्जा और फुर्ती देखकर। तब तक मुझे ह्यूमन विल पावर की उतनी जानकारी नहीं थी, लेकिन विद्याराम पिछले एक महीने से अपने पूरे परिवेश को यह बता रहा था कि हार सिर्फ़ मन से मानी जाती है, तन तो मन का गुलाम होता है। लगभग ढाई महीने बाद ही एक दोपहर जब मैं सीधे स्कूल से प्लॉट पर पहुँची तो विद्याराम सभी को बर्फ़ी बांट रहा था। उसने फिर से अपने साथी मजदूर से यह शर्त लगाई थी कि वो केवल अपने दाहिने हाथ से ही 25 किलो की सीमेंट की बोरी दूसरी मंजिल तक पहुँचा देगा। और उसका नया साथी मजदूर यह नहीं जानता था कि विद्याराम अपने जीवन में कभी शर्त हारा नहीं था। और इस बार तो उसने जैसे भगवान को ही चुनौती दी थी या भगवान की चुनौती स्वीकार कर ली थी और कहा था, शर्त लगाओगे? सोच लो, जीत नहीं पाओगे। और ईश्वर ने भी अपने सच्चे कर्मयोगी से जैसे सहर्ष हार स्वीकार कर ली थी। बहुत बहुत धन्यवाद। कहानी कैसी लगी टिप्पणियों में ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।